दो प्रकार के भक्त हैं, एक सगुण साकार की उपासना करने वाले, एक निर्गुण निराकार की उपासना करने वाले, दो भक्त हैं। तो उनमें से आपको ज़्यादा अच्छे कौन से लगते हैं? योगवित्त, योगवित्त तर, योगवित्त तम, तीन होते हैं। तो यहाँ योगवित्त तमा कहा, सबसे ज़्यादा योग युक्त, योग को जानने वाले वो कौन से, आप इन दोनों में से किसको मानते हैं, ये पूछा अर्जुन ने। तो वो उत्तर दे रहे हैं। तो अभी मैं पहले, उससे पहले, उत्तर से पहले आपसे पूछती हूँ कि आप में से ऐसे भाई बहन कितने हैं जो सगुण साकार की उपासना कर, करते हैं या उसको पसंद करते हैं? सगुण साकार के उपासक कितने हाथ उठाना एक बार आप, सगुण साकार वाले। अच्छा, नीचे कर लीजिए। और निर्गुण निराकार वाले कौन से हैं जो निर्गुण निराकार की उपासना करते हैं? अच्छा, और जो दोनों में हाथ नहीं उठाया वो कौन से हैं, वो भी बता दो जरा, वो किसकी उपासना करने वाले हैं? हाँ, ये ही नहीं पता कि सगुण साकार क्या है, निर्गुण निराकार क्या है, और दोनों, अच्छा कोई ऐसे भी हैं जो दोनों के उपासक हैं, सगुण साकार और निर्गुण निराकार? हाँ, दो तीन ऐसे भी हैं। और कोई ऐसे भी हैं जो दोनों के ही उपासक नहीं है, ना सगुण साकार के ना निर्गुण निराकार के। तो मुझे लगता है कि ये विषय समझ में नहीं आ रहा है। सगुण साकार उसको कहते हैं जिसके गुण और जिसकी कोई आकृति हमें दिखाई देती है, उसको सगुण साकार कहते हैं। निर्गुण निराकार वो है जिसके गुणों के बारे में, जिसके आकार के बारे में हमें पता नहीं है और उसकी हम उपासना करते हैं, तो उसको निर्गुण निराकार कहते हैं। तो अब समझ में आ गया? तो अब बता दीजिए, सगुण साकार वाले कितने हैं? अच्छा, हाँ, अब की बार ज्यादा हाथ उठ गए, ये सगुण साकार वाले। निर्गुण निराकार वाले बाकी के वो हैं, अब तो कम ही बचे ऐसे जो अभी भी दोनों में हाथ नहीं उठाए। सगुण साकार वाले किस रूप में उपासना करते हैं, कोई बताएँगे खड़े होकर के सगुण साकार की उपासना आप कैसे करते हैं? कईयों ने तो हाथ उठाए थे सगुण साकार। जी बताना बहन।
वो कह रही है, हम मंदिर में जाते हैं, दिया बत्ती करते हैं, मूर्ति की उपासना करते हैं, उसको हम सगुण साकार की उपासना कहते हैं। इसके अतिरिक्त भी किसी का उत्तर है? एक पीछे उनको पूछना भाई, इससे अतिरिक्त क्या सगुण साकार? जी बैठिए बहन। जी, हैं? अभी पूछेंगे, सुन नहीं रहे। जी, सगुण साकार की उपासना किस रूप में करते हैं?
स्तुति प्रार्थना भी होती है इसमें।
जी?
स्तुति प्रार्थना होती है, जैसे कि स्तोत्र पठन हो गया, जैसे कि जाप हो गया तो वो इष्ट दैवत का जप किया जाता है तो भी एक उसमें भक्ति का प्रकार है।
जी जी। वो सगुण साकार की उपासना है।
सगुण सगुण साकार उपासना में।
जी। किसी देवता से संबंधित कोई स्तोत्र पाठ किया जाता है, उसको सगुण साकार की उपासना करें। जी।
हम हम तो जो परमात्मा ने आकार लिया है माता पिता के माध्यम से, गुरु के माध्यम से, पत्नी के माध्यम से, पुत्र के माध्यम से, पुत्र के माध्यम से, उनके भीतर में भी परमात्मा का भी रूप देख के उनको भी, उनको, उनके प्रति जो जो सेवा है, उनके प्रति जो जो कर्तव्य है, उनकी भी एक पूजा करके ही वो कर्म और कर्तव्य करते हैं, उसको भी सगुण साकार करके हम स्वीकार करते हैं।
बहुत अच्छा है अच्छा उत्तर है इनका कि माता पिता गुरुजन जो है वो भी तो सगुण साकार हैं, उनके अंदर भी ब्रह्म है, तो उनकी भी हम पूजा करते हैं।
धन्यवाद।
उनकी उनकी पूजा कैसे करते हैं?
उनकी सेवा करके।
उनकी सेवा करके यही पूजा है। उनके सामने थोड़े ना धूप जलानी है माता जी के सामने, उनके साथ यथा योग्य व्यवहार करना, यही उनकी उपासना है। अब निर्गुण निराकार वाले बता दें, निर्गुण निराकार की उपासना करने वाले कैसे करते हैं? जी।
निर्गुण ध्यान करके नाम रूप से परे जो परमात्मा है उस
नाम रूप तो किसी साकार का ही तो होता है ना।
हाँ उसके परे जो परमात्मा है
स्तोत्र स्तुति वो तो उन्होंने बताया ना, हम किसी की स्तुति करते हैं तो वो तो सगुण साकार की ही उपासना हो गई।
उसके परे मैं बोल रहा हूँ। हाँ उसके परे ऐसा बोल रहा हूँ मैं। नाम रूप से परे जो हम ध्यान के माध्यम से उपासना करते हैं या ज्ञान के माध्यम से उपासना करते हैं उसे हम।
ध्यान के माध्यम से जो नाम और आकार से परे है उसका ध्यान करते हैं तो इसको निर्गुण निराकार कह रहे हैं। जिसका नाम नहीं पता, जिसका कोई आकार नहीं पता, उसका क्या ध्यान करेंगे हम? कैसे ध्यान करेंगे? ध्यान तो उसी का तो होता है जिसके नाम के बारे में कुछ पता है या जिसका कोई आकार हो। जी।
ओम दीदी, निराकार परमात्मा के नाम और ओम का जप करके और ध्यान करके, निराकार परमात्मा के गुणों का ध्यान करके, और उसका ध्यान ओमकार के जप के द्वारा भी होता है तो ओमकार का ध्यान करना और ओमकार के जप द्वारा जो है ध्यान में बैठना, संध्योपासना वगैरह से।
ओंकार का जप करना तद तदर्थ भावनम जो कल बताया था, ये निर्गुण निराकार के पास।
जी जी।
चलिए बैठिए।
जी।
तो आपने जो उत्तर दिए हैं, ये सभी उत्तर ठीक हैं। सगुण साकार वाले भी ठीक हैं, निर्गुण निराकार वाले भी ठीक हैं, लेकिन ये अभी अधूरे हैं तो इसको हम भगवान कृष्ण के शब्दों में सुन लेते हैं और इसको थोड़ा सा विस्तार दिया है और ज़्यादा अच्छे से बताया है, क्योंकि ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। हम भक्ति करना चाहते हैं और भक्ति कर भी रहे हैं और भक्ति वर्षों से कर रहे हैं, लेकिन फिर भी जीवन तो हमारा कुछ ज़्यादा उसमें परिवर्तन तो दिखाई नहीं दे रहा है। हम शादी करने से पहले जब से होश संभाला तब से मंदिर जा रहे हैं, तब से भगवान की स्तुति प्रार्थना कर रहे हैं, लेकिन अंतःकरण की स्थिति, चित्त की स्थिति, जीवन की स्थिति वैसी की वैसी है, कोई ज़्यादा उसमें अंतर नहीं आया। हमने कोई बहुत ज़्यादा किसी सत्य को प्राप्त कर लिया हो ऐसा नहीं है। और मंदिर में जाकर के अलग अलग प्रार्थनाएँ लोग करते हैं, लेकिन उन सब प्रार्थनाओं का जो निचोड़ है, जो सार है, वो दो ही शब्दों में आता है। हम या तो सुख मांगते हैं ईश्वर से या शांति मांगते हैं। सारी प्रार्थनाएँ दो ही शब्दों में आ जाती है ना, कि भगवान जी हमें सुख देना और शांति देना, यही मांगते हैं। इससे अतिरिक्त तो किसी ने आज तक कुछ मांगा नहीं होगा, मंदिर में, मस्जिद में, गुरुद्वारे में, यही मांगते हैं। और मांगते मांगते सदियाँ बीत गई, जो लोग रोज जाके यही मांगते हैं उनके जीवन में कभी दुख नहीं आया हो, ऐसा आपने कोई व्यक्ति देखा संसार में? एक भी व्यक्ति ऐसा देखा कि जिसके जीवन में एक भी दुख नहीं आया हो, ऐसा है कोई व्यक्ति? नहीं है। ऐसा कोई व्यक्ति है इस जीवन में जिसके जीवन में हमेशा शांति ही रही हो, कभी एक दिन भी वो अशांत ना हुआ हो, ऐसा कोई व्यक्ति है? ऐसा भी कोई नहीं मिलता है। तो फिर हमारी प्रार्थना का क्या हुआ? वो तो सक्सेस तो हुई नहीं। तो ये प्रार्थना करना ही गलत है। आप बोलोगे जी ये कैसे गलत हो सकता है? ये इसलिए गलत है कि जो पूरा ही नहीं हो सकता है, जो संभव ही नहीं है, उसको मांगना तो फिर ये तो गलत ही हो गया। संभव इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे कर्मों का फल तो हमें मिलना ही है और हमने कुछ पुण्य कर्म किए हैं, कुछ हमारे से दोष भी हुए, इसलिए हमें मनुष्य जन्म मिला। तो पुण्यों का फल हमें सुख के रूप में मिलेगा, पाप का फल दुख के रूप में मिलेगा, दोनों मिलेंगे। तो प्रार्थना क्या करनी चाहिए? प्रार्थना ये होनी चाहिए कि जैसे भी मैंने कर्म किए उसका फल देना ये आपकी न्याय व्यवस्था है और वो मुझे स्वीकार है।
सुख भी आने दीजिए, दुख भी आने दीजिए, मैं दोनों के लिए तैयार हूँ। बस मुझे तो इतना कर देना कि दोनों को सहन करने की शक्ति दे देना, कृपा कर देना मेरे ऊपर, ताकि दोनों को सह पाऊँ मैं। तो फिर व्यक्ति फिर शांत रहता है, क्योंकि उसने दोनों को स्वीकार कर लिया। तो ये भगवान की भक्ति है। अब ये उत्तर क्या दे रहे हैं? अर्जुन ने पूछा कि आपको इन दोनों प्रकार के भक्तों में कौन सा ज़्यादा प्रिय है, किसको आप श्रेष्ठ मानते हैं? तो भगवान उत्तर दे रहे हैं, मई आवेश्य मनो ये माम नित्य युक्ता उपासते श्रद्धया परया उपेता ते में युक्त तमा मताहा। एक तरह से ये सगुण साकार को श्रेष्ठ बता रहे हैं। सगुण साकार की उपासना करने वाले भक्त जो हैं वो मेरे मत में युक्त तमा, वो युक्ततम है, वो मेरे ज़्यादा नज़दीक हैं। जो सब काम करते हुए सगुण साकार की उपासना करते हैं वो मुझे ज़्यादा प्रिय हैं, ऐसे भगवान उत्तर दे रहे हैं। और वो उनके लिए तीन शर्तें जो मैं कल बता रही थी, वो इस श्लोक में बताई हैं। पहली शर्त है उनके लिए वो कैसे होने चाहिए? मई आवेश्य मनो, मुझमें अपने मन को आवेश्य स्थापित करके, डाल करके, अपने मन को मेरे अंदर लगा करके, संलग्न करके, मई आवेश्य मनो, ये माम नित्य युक्ता उपासते, ये दूसरी शर्त है नित्य युक्ता नित्य निरंतर जो मुझसे युक्त रहते हैं। और तीसरी शर्त बताई, श्रद्धया परया उपेता। परया श्रद्धया उपेता, परम श्रद्धा से युक्त होकर के, बिना श्रद्धा के नहीं कि उपासना भी कर रहे हैं और श्रद्धा भी नहीं है मन में, तो फिर वो भक्ति नहीं है फिर। तो श्रद्धया परया उपेता ते युक्त तमा में मता, मेरे मत में वो युक्त तमा, वो सबसे नजदीक है मेरे। तो आप इससे ये प्रसन्न ना होना कि जी हम तो मंदिर में जाते हैं, कुछ लोग हमारे को आज तक कहते थे कि आप ठीक से भक्ति नहीं करते, और ये तो देखो भगवान कृष्ण भी हमारा ही पक्ष ले रहे हैं, वो तो हमारी ही प्रशंसा कर रहे हैं, इसलिए हम बिल्कुल ठीक हैं। आप जितना कर रहे हैं वो तो ठीक है, लेकिन आप एक अंश का पालन कर रहे हैं। यहाँ पर ये नहीं कहा जा रहा है जो आप कर रहे हैं वो नहीं कहा जा रहा है। अब इनका सुन लीजिए सगुण साकार की उपासना क्या है। ये कह रहे हैं मई आवेश मनो, अपने मन को मुझमें लगा करके। अब हमारा मन कहाँ कहाँ लगता है? आप उतनी देर का, पूरे दिन की तो बात छोड़ दीजिए, आप उतनी देर का चिंतन कीजिए जब आप अपने, चाहे वो मंदिर आपके अपने घर में है चाहे आपके घर के बाहर है, लेकिन जितनी देर आप मंदिर में बैठे हैं उतनी देर के लिए भी क्या आपका मन सौ प्रतिशत भगवान में ही लगा रहता है या बीच-बीच में बाहर भी चला जाता है?
बाहर भी चला जाता है। तो फिर हमारा तो उतनी देर के लिए भी मन भगवान में आवेश नहीं हुआ। और कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि हम उसको भी एक रिचुअल्स की तरह से कर लेते हैं कि भाई ये करना है, भय के कारण कर लेते हैं कि यदि हमने नहीं किया तो भगवान जी नाराज़ हो जाएँगे। तो भगवान जी नाराज़ ना हो, उनकी नाराज़गी मिटाने के लिए हम कर रहे हैं। जबकि आप गीता में, अब गीता में तो बहुत बड़ा है, ये बहुत अच्छा ग्रंथ, आप पूरा पढ़ना इसको। कहा है एक जगह भगवान ने कि मैं ना किसी की उपासना से प्रसन्न होता हूँ और ना किसी की उपासना ना करने से दुखी होता हूँ, मेरे ऊपर कोई असर नहीं पड़ता है। आप जो भी करते हैं अपने लिए कर रहे हैं। तो ये इन्होंने क्या कहा, मई आवेश मनो, मुझमें ही अपने मन को डाल करके। और चलो मान लो आप पुरुषार्थ करके, हिम्मत करके एक घंटा जब पूजा करते हैं या आधा घंटा या दस मिनट, जितनी देर भी आप मंदिर जाते हैं पूजा करते हैं, उतनी देर तो आप अपने मन को रोक रोक करके लगा लेंगे भगवान में। और फिर बाकी के तेईस घंटे, एक घंटा तो भगवान में मन लगा और बाकी के तेईस घंटे भगवान से अतिरिक्त संसार में यदि लगे तो ज़्यादा बहुतायत किसकी हुई, संसार की हुई कि भगवान की हुई? संसार की हुई तेईस घंटा। तो ये तो पलड़ा इतना हल्का हो जाएगा कि ऊपर उठ जाएगा भक्ति वाला तो, तो कोई उसका तो मतलब लगेगा ही नहीं जीवन में कुछ, उसका अस्तित्व ही नहीं रहेगा हमारी एक घंटे वाली भक्ति का तो। और दूसरी शर्त बताई, नित्य युक्ता, नित्य मेरे से युक्त रहें, निरंतर मुझसे युक्त रहें। अब निरंतर तो भक्ति कर नहीं सकते हैं, क्योंकि भक्ति ही करते रहें तो सर्विस कब करेंगे, घर का काम कब करेंगे, खाना कब बनाएँगे, कपड़े कब धुलेंगे, बर्तन कब धोए जाएँगे, झाड़ू पोछा कब होगा, बच्चे को कब पढ़ाएँगे। नित्य ईश्वर में लगे रहे तो संसार ही रुक जाएगा फिर तो। और फिर भी भगवान कह रहे हैं कि नित्य युक्ता, तो क्या ये पॉसिबल है? अगर ये पॉसिबल नहीं है तो यहाँ लिखा क्यों? और यदि ये पॉसिबल है तो कैसे पॉसिबल है, फिर संसार चलेगा कैसे? तो ये सोचने की बात है। और तीसरा कहा, परया श्रद्धया, परम श्रद्धा से, सामान्य श्रद्धा से नहीं, परम श्रद्धा से युक्त होकर के करना है। वो है मेरे प्रिय, वो मुझे ज्यादा प्रिय हैं। तो कभी ऐसे ऐसे नहीं करना कि जी अगर हमने पूजा नहीं की तो भगवान जी नाराज हो जाएँगे, कहीं हमारा अनिष्ट हो जाएगा। तो ये श्रद्धा से युक्त होकर नहीं कर रहे हैं, ये भय से युक्त होकर के कर रहे हैं, डर से युक्त होकर के कर रहे हैं। और कभी-कभी तो लोग भगवान के साथ झगड़ा भी कर देते हैं, भक्ति करने वाले हैं ना, कि मैं इतने दिन से तेरे मंदिर में आ रहा हूं, मैंने एक दिन भी मिस नहीं किया दीपक जलाना, और एक तू है जो मेरे जीवन में, ये क्यों आया मेरे जीवन में? ऐसे शिकायत करते हैं भगवान से, ऐसे झगड़ा भी करते हैं, उसको उलाहना भी देते हैं, क्योंकि भगवान को भी हमने हमारे जैसे ही समझ रखा है।
जैसा हम लोक में व्यवहार करते हैं कि कोई हमारे साथ अच्छा व्यवहार करे तो हम उसके साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, कोई हमारे साथ अच्छा ना करे तो हम भी अच्छा नहीं करते हैं। हमें लगता है ईश्वर भी ऐसा ही होगा तो थोड़ा सा हमारे से अच्छा होगा, तो ऐसा सोच के हम उसको उल्हाना देते रहते हैं और वहां से कोई उत्तर आता ही नहीं है। एक व्यक्ति, वैसे ही बता रही हूँ, मतलब थोड़ा सा मजाक के लिए बता रही हूँ, लेकिन है सच्ची घटना। इधर हरियाणा के एक जिले में, महेंद्रगढ़ जिले में, नारनौल में, किसी व्यक्ति ने एक आरा मशीन लगाई और वहां उन्होंने हनुमान जी की मूर्ति स्थापित कर दी, उसकी पूजा करते थे। और एक महीना हो गया, एक लकड़ी भी आरा मशीन पे आई नहीं उसको काटने के लिए। तो मतलब दूसरे लोग जो हैं वो बोले तुम इतनी भक्ति करते हो, तुम्हारे तो एक भी ग्राहक नहीं आया, तो बेकार है ये। उनको भी लगा कि रोज इसके सामने दीपक जलाते हैं, रोज धूप दिखाते हैं, फिर भी एक भी ग्राहक को नहीं लाते हैं ये हनुमान जी, तो फायदा क्या है ऐसे हनुमान जी की पूजा करते। उनके पिताजी एक दिन नाराज हो गए, उस लड़के से कहा उठाओ इसको मूर्ति को और इसको बाहर फेंको। वो बोले ऐसे नहीं बोलते हैं भगवान के लिए। बोले नहीं इसको उठाओ, और मतलब उसको गुस्सा आ गया। जैसे वो मूर्ति के पास गए और उन्होंने उठा लिया उसको, हनुमान जी को, कि इसको बाहर फेंक के आएंगे, ये तो एक भी ग्राहक नहीं लेके आते हैं। जैसे ही उन्होंने उठाया तभी गेट के ऊपर एक ट्रैक्टर आ गया लकड़ी से भरा हुआ। तो उसके बेटे ने कहा कि देखो मैंने कहा था ना भगवान के साथ ऐसा मिसबिहेव नहीं करते हैं, ऐसा व्यवहार नहीं करते हैं भगवान के साथ। तो उसने कहा, उसके पिता ने बोले मैंने भी कहा था ना कि अब कलयुग आ गया, आजकल ये भगवान भी बिना धमकाए काम नहीं करते हैं, तो आज इसको धमकाया तो देखो तुरंत आई ना, इतने दिन से हम इसकी पूजा कर रहे थे, किसी को नहीं लेके आए ग्राहक को। अब ये बिजनेस भी चलती है। ये मैं आपके साथ चर्चा करूंगी नवधा भक्ति में। चार प्रकार के भक्त होते हैं। एक तो होते हैं चतुर्विधा भजन्ते माम जना सुकृतो अर्जुन आर्त जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। कुछ आर्त पीड़ित होते हैं वो भगवान का भजन करते हैं, कुछ जिज्ञासु होते हैं जानना चाहते हैं, और कुछ अर्थार्थी किसी प्रयोजन से भगवान की पूजा करते हैं, और चौथे हैं ज्ञानी, जो जिनको ज्ञान हो गया है उनको लगता है कि अपने से ऊपर जो शक्ति है उसकी पूजा उपासना करनी चाहिए। तो खैर उसमें बाद में जाएंगे। ये मैं कह रही थी आपसे, श्रद्धया परया उपेता, परम श्रद्धा से युक्त होकर के, ते युक्त तमा में मता, वे जो भक्त हैं वो मेरे मत में सबसे युक्त तमा हैं। तो जो मैं कल आपसे चर्चा कर रही थी, पहली शर्त है हमेशा भगवान में मन को लगा के रखना। तो हमेशा भगवान में मन को लगा के रखना कैसे संभव हो सकता है?
ये तब संभव हो सकता है जो गीता के ही दसवें अध्याय में अर्जुन को एक दृष्टि मिली, वो कह रहा है कि मुझे तो सब जगह भगवान के ही दर्शन हो रहे हैं। वृक्षों में आप पीपल हैं, नदियों में आप गंगा हैं, ज्योति वालों में आप सूर्य हैं, मनुष्यों में अर्जुन हैं। मतलब जहाँ जहाँ भी कोई स्पेशल चीज़ दिखाई दे रही है, वहाँ भगवान के ही दर्शन हो रहे हैं। और वहाँ तो विभूति के रूप में देखा और उसके बाद ग्यारहवें अध्याय में तो कहा कि जो कुछ भी ये दिखाई दे रहा है ब्रह्मांड के एक एक कण में मैं आपको ही देख रहा हूँ, क्योंकि ईश्वर के अतिरिक्त और कुछ है ही नहीं इस संसार में, इस जगत में। जैसे मान लीजिए हमारा एक शरीर है, ऐसे ही इस मकान का एक शरीर है, ऐसे ही वृक्ष का एक शरीर है, पशुओं का एक शरीर है, गाय का एक शरीर है, दूसरे पशुओं का भी शरीर है, सूर्य का एक शरीर है, वायु का एक सूक्ष्म शरीर है, वायवीय शरीर है, चंद्रमा का एक शरीर है, पृथ्वी का एक शरीर है। तो ये सारे शरीरों को मिलाकर के ही तो संसार बना हुआ है, यही सगुण साकार है। और ये जो हमारा शरीर बना, ये कैसे बना माँ के गर्भ में? कोई भी माँ बता सकती है कि उसने कैसे बनाया इस शरीर को? एक दो गर्भवती बहनें भी बैठी हैं यहाँ पे, कल जो बता रहे थे। अब उनकी कोख में क्या रचना रचाई जा रही है, कैसे किस तरह से उसका निर्माण किया जा रहा है, वो माँ को भी नहीं पता है। माँ केवल निमित्त बनती है, बनाने वाली तो कोई और ही शक्ति है जो माँ को भी पता नहीं है, पिता को भी पता नहीं है। अगर माँ बनाने वाली होती तो जो जिस चीज को बनाता है वो उसको रिपेयर भी कर सकता है टूट फूट होने पर। जैसे सुनार आभूषण बनाता है तो उसमें कोई त्रुटि आए तो सुनार ठीक भी कर सकता है। अगर माँ बनाती तो इस शरीर में कोई रोग आने पर माँ ठीक भी कर देती, लेकिन रोग आने पर तो डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। उसने थोड़ी बहुत पढ़ाई की है शरीर के बारे में, माँ को नहीं पता है कुछ भी। तो कोई और शक्ति है जो अंदर बना रही है। इसलिए इस शरीर का एक एक कण, एक एक रोम, ये किसने बनाया है? ईश्वर ने बनाया है। और ऐसा बनाया है कि ये अपने आप में भी शरीर पूर्ण है और इस शरीर का एक एक परमाणु भी अपने आप में पूर्ण है। इसी शरीर से कोई एक सेल लेकर के ऐसा ही पूरा शरीर बनाया जा सकता है। ये तो साइंस ने खोज कर ली है अभी। बिल्कुल ऐसा ही एक शरीर बन जाएगा एक सेल को लेकर के। इसका मतलब एक एक सेल भी अपने आप में पूर्ण है और ऐसे ऐसे अनेक सेल को मिला करके ये शरीर बना है। और ऐसे ही इन तीन प्रकार के सत्व रज तम जो तीन गुण मैंने बताए, उनको मिलाकर के ही ये सारा संसार बना हुआ है। उसी से सूरज, चाँद, पृथ्वी, ये सब, ये वायु, ये पशु, पक्षी, वृक्ष, जो कुछ भी आपको दिखाई दे रहा है वो सब क्या है?
सेल्स का संघात है, परमाणुओं का संघात है, मिल मिल के परमाणु ये सब वस्तुएँ बनी हुई हैं। तो वास्तव में ये सारा संसार किससे बना हुआ है? सेल्स से, परमाणुओं से मिलके बना। और किसने जोड़ दिया इनको? ब्रह्म ने जोड़ दिया। तो एक एक कण कण में कौन है? ईश्वर ही है। उस एक एक कण में जो पूर्णता है, वो किसकी पूर्णता है? ब्रह्म की ही पूर्णता है, ईश्वर की ही पूर्णता है। इसलिए आप जहाँ कहीं भी देखें, आप माता में, पिता में, माता पिता ही क्यों? आपके नौकर में, आपके ड्राइवर में, आपके एम्प्लॉय में, आपके बॉस में, आपके गुरु में, आपके बच्चों में, पड़ोसियों के बच्चों में आ, जो कुछ भी आप देखें, पशु में, पक्षी में, ऐसे हमारे यहाँ संतों ने देखा। संत नामदेव, एकनाथ, ये जो ऐसे ऐसे बड़े संत हुए महाराष्ट्र के, कहाँ से वो गंगोत्री से गंगा जल लेके चले, रामेश्वरम में गंगा जल चढ़ाना था शिव को, बीच में कहीं उनको एक गधा मिला और उसके प्राण निकल रहे थे, पानी के कारण वो इतना प्यासा था, तो उनको वहाँ गधा दिखाई नहीं दिया। उन्होंने वो इतनी दूर से लाया हुआ गंगा जल उसके मुँह में डाल दिया। उनको उस शरीर के अंदर जो दिख रहा था वो ब्रह्म ही दिख रहा था, शिव ही दिख रहा था। और जैसे ही उन्होंने जल चढ़ाया वहाँ पर शिव ही प्रकट हो गई, उनको वो ही दिखाई दिया। कहीं कहीं आपने सुना होगा कि वो कुत्ता रोटी उठा के ले जा रहा था, उन्होंने कहा कि थोड़ा घी तो लगा देने दो, सूखी क्यों ले जा रहे हो? तो उनको वहाँ ब्रह्म दिखाई दे रहा है, कुत्ता दिखाई नहीं दे रहा, गधा दिखाई नहीं दे रहा है, उनको मनुष्य दिखाई नहीं दे रहे हैं। देखिए, तीन प्रकार की दृष्टि होती है संसार को देखने की। एक तो हमारी दृष्टि है, सामान्य दृष्टि बोलते हैं इसको, इसको स्थूल दृष्टि बोलते हैं। स्थूल दृष्टि से क्या दिखाई देगा? स्थूल दिखाई देगा। ये सामान्य स्थूल दृष्टि है, ये हम सब मनुष्यों की है। हम जब किसी मनुष्य को देखते हैं तो उसके स्थूल स्वरूप को देखते हैं। हम कहते हैं उसकी आँखें ऐसी हैं, उसका चेहरा ऐसा है, उसकी नाक ऐसी है, उसके गाल ऐसे हैं, उसके बाल ऐसे हैं, उसकी कमर ऐसी है, उसकी हाइट ऐसी है, ये सब हमें दिखता है। ये स्थूल दृष्टि है और ये सामान्य लोगों की होती है। फिर इससे आगे एक होती है सूक्ष्म दृष्टि। ये सूक्ष्म दृष्टि होती है संतों की, ऋषियों की, ज्ञानियों की। उनको स्थूल के साथ साथ सूक्ष्म भी दिखाई देता है। वो कहते हैं कि।